Hello फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं Fantastic Four से रिलेटेड आई हुई सारी की सारी डिटेल्स के बारे में। यानी इस फिल्म से रिलेटेड जो भी चीजें चल रही है, हाँ वो वोक वाली भी, उन सभी पर बात करेंगे, जिस पर मैं भी अपना ओपिनियन दूंगा, जो कि काफी ज्यादा हार्श नहीं होगा, लेकिन फिर भी जब बात आती है नसीहत देने की तो हम स्टूडियो को एज अ फैन नसीहत दे सकते हैं। स्टूडियो बोलेगा हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता, हम तो अपना कंटेंट ऐसे ही बनाएगी। जो चीज अगर आपको समझ नहीं आ रही तो मैं बता दूं कि मैं बात कर रहा हूँ Female Silver Surfer के कैरेक्टर की, जिस रोल के लिए जूलिया गार्नर नाम की एक्ट्रेस को कास्ट किया गया है, जिनकी परफॉर्मेंस अगर आपको थोड़ी भी डाउटफुल लगती है, खास करके उनकी पिक को देख करके अगर आपको ऐसा लग रहा होगा तो आप बहुत ही गलत होगे, क्योंकि मेरी नजर में वो कमाल की एक्ट्रेस है। बाकी देखते हैं कि इस रोल में एमसीयू वालों ने कितने झंडे गड़वाए हैं और इसके अलावा इस फिल्म से रिलेटेड किस तरीके की और डिटेल निकल कर आई है, जो कि यहाँ कंप्लीट BREAKDOWN कर कर ही बताना मेरा काम है। जिन सब पर आगे बढ़ने से पहले बनेगी मेरी छोटी मोटी सी डिमांड, जो की है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की, तो हाँ कर लो। सो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले या फिर कहूँ काफी ज्यादा लेट ही सही बात कर लेते हैं ह्यूमन टॉर्च के रिलीज किए गए इस पोस्टर की, जो कि एमसीयू की पुरानी Fantastic Four के फिल्म के पोस्टर की ही तरह रेट्रो स्टाइल यानी कि सिक्सटीज के स्टाइल्स के आसपास ही है, जिसमें अब भी कहूंगा कि Pedro Pascal as a Reed Richards मुझे कहीं से भी कन्विंसिंग नहीं लगते, जो कि अब मेरी नजर में बहुत ही ज्यादा ओवररेटेड हो चुकी है और एमसीयू वाले पता नहीं कौन से नशे फूक करके उन्हें इस रोल में कास्ट कर चुके हैं। हालांकि अब कास्टिंग हो चुकी है, फिल्म में उन्हें देख करके हमें वो चीजें एडजस्ट करनी होगी, लेकिन जहां तक मैं Fantastic Four में मिस्टर रीड रिचर्ड्स के कैरेक्टर को देखता आया हूं, तब भी मुझे वो उस रोल में कन्विंस करने में कामयाब हो गए। फिल्म देखने के बाद पता चलेगा। लेकिन उससे हटकर बात की जाए ह्यूमन टॉर्च के रिलीज किए गए पोस्टर की, तो पोस्टर शानदार है और हाँ काफी ऑनेस्टी की राह पर बढ़ते हुए ये पुराने Fantastic Four को ही पूरी तरीके से हाईलाइट करता है कि केविन फैगी अपनी ऑनेस्टी इन कैरेक्टर्स यानी कि Fantastic Four की पहली फैमिली पर कितनी ज्यादा ईमानदारी से रख रहे हैं, जिसमें अब जोसेफ क्विन भी कितना ज्यादा कमाल करते हैं वो तो उनके रोल यानी कि उनके कैरेक्टर को फिल्म या फिर टीजर फर्स्ट लुक कहीं पर भी देखने के बाद पता चलेगा। लेकिन उससे हटकर अगर आपको पता होगा कि काफी टाइम पहले एक काफी तगड़ी रूमर भी निकल कर आई थी Fantastic Four की फैमिली को लेकर के कि हाँ Fantastic Four की ये फैमिली एमसीयू के मेन अर्थ यानी कि मेन टाइमलाइन में एग्जिस्ट ही नहीं करती, क्योंकि ऑब्वियसली अच्छा खासा एक दशक बीत चुका है हम फैंस को मार्वल को फॉलो करते हुए। ऐसे में उन्हें काफी ज्यादा आप कह सकते हो कि प्रॉब्लम को फेस करना होगा कि वो Fantastic Four की फैमिली को एमसीयू की टाइमलाइन में कैसे मर्ज करे। लेकिन हाँ कहीं ना कहीं एंटमैन फिल्म के डायरेक्टर पेटन रीड्स का जो आइडिया था क्वांटम रिम से रिलेटेड, उसमें ये पूरी फैमिली काफी ज्यादा परफेक्ट बैठ रही थी। लेकिन खैर अब उस टेक पर वो लोग आगे बढ़ेगी भी या नहीं वो तो मुझे नहीं पता, क्योंकि इस फिल्म के इस रिलीज किए गए ह्यूमन टॉर्च के पोस्टर को देख करके हमें जो नीचे की दुनिया नजर आ रही है वो नो डाउट एक रेट्रो फ्यूचर है, यानी वो सिक्सटीज के टाइम पर जिस तरीके की ड्राइंग निकल कर आती थी, जहां पर उस टाइम पीरियड के लोग फ्यूचर को प्रेडिक्ट करते थे कि फ्यूचर ऐसा होगा, जो लुक वाइज तो नहीं लेकिन हाँ कहीं ना कहीं उनकी प्रेडिक्शन के हिसाब से कहीं ना कहीं काफी ज्यादा आप कह सकते हो कि एडवांस हो चुका है। लेकिन अब इस पोस्टर को देख करके ये बात ऑफिशियली कंफर्म हो जाती है कि Fantastic Four की ये फैमिली एमसीयू की मेन टाइमलाइन में कहीं से भी एग्जिस्ट नहीं करती। ऐसे में देखा जाए तो उनके पास कई सारी अपॉर्चुनिटी निकल कर आ जाती है, जिसमें एक कंफर्मेशन Galactus नाम के काफी बड़े तगड़े या फिर कहूँ बहुत ही अमेजिंग विलन की कर दी गई है। यानी ये कैरेक्टर अब हमें 110% इस फिल्म में बैड बडी के रोल में नजर आने वाला है। लेकिन उसके लिए एक्टर की बात की जाए तो अब भी दो एक्टर्स में से एक भी एक्टर्स को फाइनल नहीं किया गया है, जिसमें से एक नाम हाविया बार्डेम तो दूसरा एंथोनी बेंडिस का निकल कर आया था। बाकी देखते हैं कि दोनों में से कौन इस रोल को एमसीयू के यूनिवर्स में फिलफुल करता है, क्योंकि आवाज के हिसाब से तो मुझे हावियर बार्डेम ही काफी ज्यादा आगे लगते हैं, जिन्हें इस रोल को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। बस डिमांड ये है कि वो इस कैरेक्टर को बहुत ही ज्यादा ईमानदारी से दिखाए, जिसमें अभी तक तो एमसीयू का टेक काफी ज्यादा तगड़ा है। लेकिन एक चीज जो मेजोरिटी ऑडियंस को पसंद नहीं आ रही, खास करके एमसीयू फैंस को, वो है Female Silver Surfer, जिसकी बहुत पहले रूमर निकल कर आई थी और उसी टाइम से जो क्लैश का बाजार था एमसीयू के यूनिवर्स में वो इतना ज्यादा हाई पर चला गया था कि फैंस आए दिन मार्वल को एमसीयू के नाम से बुला रहे थे, जिस पर कहीं ना कहीं खुद बॉब आइगर भी अपना स्टैंड पूरी तरीके से आगे नहीं रख रहे थे। लेकिन होना हो, डिज्नी वाले दिल से चाहते थे कि वो लोग पूरे मार्वल को फीमेल लीड से भर दे, क्योंकि मर्दों की जो बारी थी वो दस साल के टाइम पीरियड में एंड गेम पर आकर के खत्म हो चुकी है। लेकिन उनका ये मूव इतना ज्यादा औंधे मुंह गिरा कि अब तक एमसीयू ने उस पर अपना प्रॉपर स्टैंड ही नहीं लिया है, यानी वो लोग खुद के पैरों पर अभी तक बिल्कुल नहीं चल पा रहे। ऐसे में केविन फाइगी ने फिर से रिटर्न करते हुए एमसीयू के इस पूरे ही यूनिवर्स को अपने अंडर लेकर के कई सारी चीजों में मेजर चेंजेस कर दिए। लेकिन एक चेंज वो करना अगर चाहते तो कर सकते थे, बट अनफॉर्चुनेट उन्होंने नहीं किया, क्योंकि वो दूसरी टाइमलाइन के बहाने पर फैंस को फिलहाल तो फीमेल लीड की सिल्वर सर्फर ही चिपकाना चाहते हैं, जो कि मैं समझ सकता हूँ कि उनके टेक से काफी ज्यादा अच्छा है। लेकिन ये टेक उन्हें अभी के टाइम पर खास करके जब फैंस इसे एमसीयू बोलते हैं तो लेना नहीं चाहिए था। लेकिन अगर इसकी कहानी में कुछ रूमर्स की बात की जाए तो Fantastic Four की ये पूरी फैमिली जिस टाइमलाइन से बिलोंग करती है वो अर्थ पूरी तरीके से Galactus डिस्ट्रॉय करेगा, तभी जाकर के Fantastic Four की ये फैमिली नया घर ढूंढेगी, जिससे कि वो लोग एमसीयू की प्रेजेंट की टाइमलाइन में आ जाएंगे। जी हाँ, फिलहाल तो मार्वल का यही प्लान है। लेकिन उसमें बात की जाए सिल्वर सर्फर की, तो वो कैरेक्टर शालाबाल का है, जो कि असल में नॉरिन स्वर्ट्स की वाइफ भी है, या फिर कह लो लव इंटरेस्ट, जिसे हम एक एमसीयू के यूनिवर्स में सिल्वर सर्फर के नाम से जानते हैं, यानी कि मेन टाइमलाइन का सिल्वर सर्फर। लेकिन अगर कॉमिक बुक की ओरिजिन की बात की जाए तो शालाबाल एनिमेटेड सीरीज में भी थी, जिसे नॉरिन बचाने के लिए सिल्वर सर्फर बनता है, या फिर कहो उसके पूरे वो जो प्लेनेट है उनको, ताकि Galactus उनके प्लेनेट को छोड़ करके उसे खुद की लीग में शामिल कर ले, जो कि हेराल्ड ऑफ Galactus के नाम से जानी जाती है, जिसमें कभी अच्छे कैरेक्टर्स भी इंक्लूड होते हैं तो कभी काफी ज्यादा बुरे भी। लेकिन नॉरिन का कैरेक्टर कितना ज्यादा ओपी है ये बात काफी ज्यादा डाई हार्ट फैन को भी पता है और हाँ मुझे भी। लेकिन देखा जाए तो यहाँ पर जेंडर को स्वैप किया गया है, जिस सिचुएशन में कॉमिक बुक की ही कहानी को यहाँ पर फिलहाल तो रूमर के तौर पर जो मुझे बताया गया है वैसे ही रखा जाएगा, लेकिन बस स्विच के खेल को खेलते हुए इस कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा और रूमर के अकॉर्डिंग वो Galactus के अगर अगेन जाएगी तो आपको पता है कि Galactus क्या करेगा, तो आप कह सकते हो कि वही कुछ उस कैरेक्टर के साथ भी होगा। लेकिन मेन टाइमलाइन का सिल्वर सर्फर कहाँ है फिलहाल तो उसकी ऐसी कोई भी डिटेल किसी को भी बताई नहीं गई। लेकिन इन सब के बीच अगर एक बात जो निकल कर आई थी तो वो है लिखित स्टैनफिल की, जिन्होंने आगे आकर के ये बता दिया कि वो इस रोल के लिए कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट कर चुके हैं, जिस पर मैंने भी अपने सोर्सेस को चलाया, लेकिन उनकी तरफ से फिलहाल तो यही कहा गया कि हाँ वो मेल सिल्वर सर्फर की लिस्ट में अभी के लिए तो टॉप पर है, लेकिन उन्हें कास्ट किया भी गया है या नहीं वो मुझे नहीं पता, जो कि हो सकता है कि इस फिल्म में एक टीज की तरह निकल कर आए। क्योंकि अगर देखा जाए तो एज अ फैन एमसीयू अगर इसी टेक पर आगे बढ़ेगा तो ठीक है, वरना अगर वो लोग Female Silver Surfer ही एमसीयू के यूनिवर्स में रखना चाहते हैं तो उनके लिए मैं एक ही बात कहूंगा कि आप इस टेक पर खुद को पूरी तरीके से बर्बाद कर लोगे, क्योंकि फिल्म ने इस तरीके की अनाउंसमेंट कर कर बहुत बड़ा रिस्क लिया है, जिस पर फिलहाल तो चीजें ठीक जा रही थी, लेकिन फिर पेड्रो पास्कल और उसके बाद सिल्वर सर्फर एक काफी बड़ी खतरे की घंटी भी है। लेकिन अभी के लिए तो सिल्वर सर्फर से सेटिस्फाई होते हुए अगर आपको स्पेस में मेलन दिख रहे हैं तो उसी पूरे के पूरे लुक के साथ में, तो फिर बुराई नहीं है। जो कि हाँ एक हिसाब से मार्वल फैंस की लाइव एक्शन में देखने की फैंटेसी भी है, क्योंकि ट्वेंटी सेंचुरी फॉक्स वालों ने सिल्वर सर्फर के कैरेक्टर को बहुत ही अच्छी तरीके से प्रेजेंट किया था और हाँ उन एक्टर ने भी उस रोल को काफी शानदार निभाया था। बाकी मैं चाहता हूँ कि सिल्वर सर्फर का कैरेक्टर कुछ उसी तरीके का दिखे, क्योंकि अगर कुछ बातें होती है तो कहा यह भी जाता है कि सिल्वर सर्फर का वो कैरेक्टर एमसीयू को बहुत ही ज्यादा आइकॉनिक लगता है, लेकिन पता नहीं कि वो लोग इस कैरेक्टर को लेकर के आगे बढ़ना भी चाहेंगे या नहीं, क्योंकि एक्टर कोई भी हो उस कैरेक्टर को वॉइस लॉरेंस फिशबर्ग ने दी थी। बाकी जैसे कि मैंने कहा मैं Female Silver Surfer को लेकर के इतना भी ज्यादा वो कहते हैं ना कि ट्रिगर नहीं हुआ हूँ, लेकिन अंदर से जलन तो है, ठीक एमसीयू फैंस की तरह, जिसे मैं आकर के इस वीडियो में बयां कर रहा हूँ। बाकी एमसीयू वालों को तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, जो अपने इसी टेक पर इस फिल्म के अच्छे खासे बजट को लेकर के आगे बढ़ने वाले हैं। बाकी देखते हैं कि फिल्म अपनी प्रेजेंटेशन में इन सारी चीजों को अच्छी तरीके से जस्टिफाई करती भी है या नहीं, और अगर नहीं किया तो जैसे फैंस ने काफी ज्यादा ट्रोल किया था Thor love and thunder film को, जो कि बॉक्स ऑफिस पर अच्छा खासा चल गई थी, तो इस फिल्म के साथ भी कुछ वैसा ही होगा, क्योंकि मार्वल फैंस भले से ही चाहे एमसीयू के यूनिवर्स को कितना भी ज्यादा ट्रोल क्यों ना कर ले, मैं डाई हार्ड फैंस की बात कर रहा हूँ, वो फिर भी एमसीयू की फिल्मों को देखते हैं। लेकिन मेजोरिटी जो फैंस इस फिल्म के एंड गेम के बाद बने थे, आई मीन इस यूनिवर्स के, उन्होंने कहीं ना कहीं खुद को एक ऐसे बैकफुट पर रख दिया है जो चाहे तो अगर अच्छा कंटेंट बन रहा है तो देखेंगे, वरना इग्नोर करना उनकी पॉलिसी में आता है। लेकिन हम मार्वल फैंस अब भी उम्मीद लगा करके बैठे हैं, जिससे मुझे लगता है कि एमसीयू को फैंस को डिसअपॉइंट करना चाहिए। लेकिन खैर अब उन बातों का पता तो फिल्म के आने के बाद ही चलेगा, जो कि अब भी 25 जुलाई साल 2025 की रिलीज पर सेट है, लेकिन प्रोडक्शन जल्द ही शुरू होगा ऐसा आश्वासन दिया जाता है। जिन सब पर अब बनती है आपकी राय, जो आप मुझे कमेंट में लिख करके बता सकते हैं। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.
You're still here. It's over. Go home.